दोस्तों, मैं vikas mangal यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको Ishwar mool, जिसको बहुत Divya औषधि कहा जाता है और दुर्लभ कहा जाता है, जिसको हम दूसरी भाषा में गोरीसल भी कहते हैं, इससे अवगत करा देता हूँ। इसके पत्ते देखिए आप, इस प्रकार इसके पत्ते होते हैं चिकने, और इसके पत्ते के समान इसमें फल आता है जो चार मुंह होके फट जाता है। देख लीजिए आप, इसको दिखाता हूँ मैं। ये अधिकतर तेंदू के पत्ते पर ज़्यादा पाई जाती है। इसकी दो किस्में होती है, पहली तो तेलिया, दूसरी साधारण। ये साधारण किस्म है। जो तेलिया गोरीसल होती है उसमें से तेल टपकता रहता है। ये देखिए पेड़ में लगी हुई है अंदर। इसके अंदर एक कंदुर में एक जड़ निकलती है जो कई रोगों में काम में आती है। इसके बारे में आपको मैं एक पौराणिक कथा सुनाता हूँ, इससे आप इसका महत्व भी समझेंगे। एक बार श्री नारद जी ने भगवान शंकर से हाथ से विनोद करने के लिए इसकी जड़ को निकाला। इसकी जड़ को निकाला, इसकी जड़ को निकाल कर उन्होंने क्या किया, भगवान शंकर के जहाँ पर कमर बंद मर जहाँ सर्प लिपटा रहता है, उस कमर बंद के यहाँ से इसको छुआ करके उनके बाजू में रख दिया। इससे उनके सारे शरीर के सर्प छूट के भग गए और भगवान शंकर दिगंबर भेष में हो गए। इसलिए यह औषधि सर्वप्रथम तो सर्प विष में सर्वोत्तम औषधि है। यह औषधि जहाँ पर रहती है वहाँ सर्प बिल्कुल भी नहीं आते, वहाँ सर्प का प्रवेश वर्जित है। यदि आपके हाथ में ये औषधि रहेगी तो आप सर्प को पकड़ सकते हैं, वो अपना मुंह नहीं खोलेगा। यदि किसी को गोरे ने काट खाया है या सर्प ने काट खाया है तो तीन ग्राम की मात्रा में इसके ताज़ा कंद को बांट करके यदि आप गाय के देसी घी के साथ पिलाते हैं तो वो तुरंत अपनी जो संज्ञा उसको आ गई थी, जो बेहोशी उसको आ गई थी, वो खो देगा और वो वापस जीवित हो जाएगा। इस औषधि को हम bukhar में भी देते हैं। यदि इसका जड़ का दो तीन ग्राम का छिलका और पेस्ट बना करके अगर पानी में उबाल के काढ़ा दिया जाए, काढ़ा दिया जाए बच्चों को, तो ये bukhar की भी सर्वश्रेष्ठ औषधि है। ये गोरीसल थी, मैंने इससे आपका अवगत करा दिया है। नमस्कार, धन्यवाद।